And past, present, future. आज पहला स्प्रेड जो कर रहे हैं ये भी थ्री कार्ड ही है, इसको हम बोलते हैं क्वेश्चन स्प्रेड। देखो मेनली tarot में यही होता है, आप tarot में सवाल पूछने ही आते हो, है ना। एक चीज ध्यान रखो, डॉक्टर, लॉयर और एस्ट्रोलॉजर, tarot रीडर भी है जो एक एस्ट्रोलॉजर ही है, इनके पास ना बिना प्रॉब्लम के कोई नहीं जाता। तो अगर आपको कोई कह रहा है ना मेरा तो जीवन बहुत अच्छा चल रहा है, वो झूठ बोल रहा है, क्योंकि अगर अच्छा चल रहा होता वो हमारे पास नहीं आता, ठीक है। तो प्रॉब्लम तो उसको है। कई बार क्या होता है ना, क्लाइंट आप पे भरोसा नहीं करता शुरू शुरू में, इसलिए वो तुमको बताना नहीं चाह रहा। तो जब आप स्प्रेड करोगे, दो चार चीजें उसके बारे में बताओगे, उसको रेजोनेट करेगा तो वो शेयर कर लेगा आपसे, राइट। क्वेश्चन स्प्रेड क्या है? क्लाइंट अपने सवाल पूछेगा, हम जवाब देंगे। बेसिकली हम tarot में यही करते हैं, लेकिन हम क्लाइंट को रिस्ट्रिक्ट करने के लिए उसको बोलते हैं एक समय पे आप तीन सवाल पूछ लो उनसे, क्योंकि एक टाइम पे ना उससे ज्यादा जेन्युइन सवाल आपके हो नहीं सकते। फिर क्लाइंट क्या करता है कि यार मैं पे तो कर ही रहा हूँ, चलो ये भी पूछ लो, ये भी पूछ लो, ये भी पूछ लो, है ना। करते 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 वो पड़ोसी पे भी आ जाएगा। हमें नहीं चाहिए ऐसा। हम कहते हैं सवाल वो करो जो मायने रखता है आपके जीवन में अभी, राइट। इसलिए हम कहते हैं कि तीन सवाल पूछ लीजिए। अगर किसी के जेन्युइन चार हैं आप तो भी कर सकते हो, किसी के जेन्युइन दो ही हैं उसको पूछना ही नहीं तीन, तो भी आप कर सकते हो। तो कोई रूल नहीं है तीन ही क्वेश्चंस होने चाहिए, ये हमने बनाया है अपनी सहूलियत के लिए। वो आपसे तीन क्वेश्चंस पूछेगा, उसको बोलो लिख दो। लिखने से क्या होगा, एक तो उसको भी क्लैरिटी आ जाएगी कि वो क्या पूछना चाहता है। वरना कई बार क्या होता है ना, आप रीडिंग पूरी कर देते हो, फिर वो कहते हैं नहीं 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 मैं ये नहीं पूछ रहा था, मैं तो ये पूछ रहा था, ठीक है। सो लिखने से उसको भी क्लैरिटी आ जाएगी और वाइब्रेशंस भी बनती है, है ना, जब वो उस बारे में सोचता है तो वो लिख देगा। तीन सवाल उसने लिख दिया, आपने तीन कार्ड्स निकाल दिए, this is answer one, this is answer two, this is answer three, very simple, nothing much. अगर आपने जवाब दे दिया, अब आपके जवाब में से उसका एक सवाल और बन गया, कोई बात नहीं, हम एक कार्ड और निकाल देंगे, this is answer four, clear. अब इसमें क्या होता है, ये थ्री कार्ड स्प्रेड है वैसे, लेकिन आप मेरे पास आए एज अ क्लाइंट, आप मुझसे कुछ सवाल पूछ रहे हो, मुझे आपके बारे में कुछ पता ही नहीं है। सो, अपने लिए मैं तीन कार्ड पहले और निकलवा सकती हूँ आपके general past present future. So generally मैं कैसे रीडिंग करती हूँ, जैसे आप मेरे पास आए तो मैं आपसे बोलूंगी आपके तीन सवाल हैं, मैं आपसे बोलूंगी छह कार्ड निकालो। तभी आप कंफ्यूज होते हो कि मैम हमने tarot रीडर से तो एक क्वेश्चन पूछा था, उसने तीन कार्ड निकाल लिए, चार निकाल लिए, तो आपने एक पूछा था पर उसने कार्ड्स अलग पर्पस के लिए निकलवाए हैं, है ना। सो, तुमने तीन क्वेश्चन पूछे बट मैं छह कार्ड निकलवाऊंगी, पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर और तीन तुम्हारे सवाल के जवाब, क्योंकि जिसके बारे में मैं जवाब देना चाहती हूँ उसके बारे में मुझे कुछ पता तो हो, क्लियर। सो इसलिए आप बिना उसके भी कर सकते हो, पर उसके साथ करोगे तो बेटर आपको आंसर्स मिलेंगे।
राइट। इसके हम थोड़े केस स्टडी कर लेते हैं।
मैम क्या आप यहाँ पे ये कहना चाह रही हैं कि यदि आप यहाँ पे थ्री प्लस थ्री यदि आप हैं यहाँ पे कर रहे विड्रॉ, तो उससे एक आपको बेटर यहाँ पे स्टोरी लाइन मिल जाती है, राइट?
यस, बिल्कुल बिल्कुल यही कहना चाह रहे हैं।
और ma'am hello,
हाँ जी,
one thing more ma'am, जैसे कि आपने भी कहा कि हमने यहाँ पे थ्री प्लस थ्री निकाला, समझिए फर्ज कीजिए, तो सामने वाले का कुछ और यहाँ पे फॉलोअप जो क्वेश्चंस हैं वो भी हैं हो सकते, तो उस केस में क्या हमारे को फिर से वो छह कार्ड को फिर से ये डेक में डालना पड़ेगा और फिर से यहाँ निकालना पड़ेगा या फिर सेपरेट?
नहीं, एक पर्सन की, जैसे मैं अरुणेश के लिए अगर रीडिंग कर रही हूँ तो आप जो भी पूछोगे, मैं जो भी कार्ड निकाल रही हूँ वो अलग हो जाएंगे, अब वो दोबारा डेक में नहीं जाएंगे। मुझे बार बार shuffle करने की जरूरत नहीं है, मैं उसी स्प्रेड में से निकाल सकती हूँ आपके सवाल।
Okay
पर एक समय पे तीन चार पांच छह सवाल से ज्यादा नहीं पूछे जाने चाहिए, है ना, वो जेन्युइन नहीं होते।
okay,
एक इंसान के जीवन में इतने ही सवाल हो सकते हैं एक टाइम पे, कम ही लोग ऐसे होते हैं कि सब कुछ ही बर्बाद है तो सभी कुछ पूछना, राइट? क्लियर?
exactly, या।
ठीक है, चलो अभी केस स्टडी कर लेते हैं क्वेश्चन आंसर्स की। एक एक करके मैं पूछती जाऊंगी, आप बोलते जाना। पहला सवाल हर्षिता से है। हर्षिता, क्लाइंट कह रहा है कि मैं रेडीमेड गारमेंट्स का बिजनेस करूंगा तो कैसा रहेगा? इस क्वेश्चन को मत पढ़ो, जो मैं बोल रही हूँ वो क्वेश्चन सुनो। रेडीमेड गारमेंट्स का बिजनेस मैं करूंगा तो कैसा रहेगा? Card is nine of pentacles. क्या बोलोगे?
मैम ये पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर।
कुछ भी नहीं है ये, आपने सिर्फ पहला क्वेश्चन है आपका कि क्लाइंट कह रहा है कि मैं रेडीमेड गारमेंट का बिजनेस करूंगा तो कैसा रहेगा। तुमने एक कार्ड निकाला, वो कार्ड आया नाइन ऑफ पेंटिकल्स।
मैम मैं तो इसमें ग्रोथ देख पा रही हूँ। You have all the skills, but किसी की एडवाइस में या किसी से uh, इस चीज के बारे में काउंसलिंग uh, लेके या एडवाइस लेके चलेंगे तो you will have.
कौन सा कार्ड देख रहे हो आप?
मैं uh, पहले मैंने ये देखा ना nine of pentacles,
nine of pentacles ही कह रहे हैं हम आपको देखने के लिए।
सारे नहीं देखने थे एक साथ?
सारे क्यों देखने हैं भाई, एक क्वेश्चन का एक कार्ड है।
ओके हाँ, तो फिर तो मैम ग्रोथ है डेफिनेटली, अबंडेंस है, ग्रोथ है, फुल।
यस, क्लाइंट को बोलो बिल्कुल करिए रेडीमेड गारमेंट्स का बिजनेस, आपको बहुत सूट करेगा, आपको पैसा मिलेगा, शोहरत मिलेगी, स्ट्रेंथ एंड करेज मिलेगी, it will be very good for you, है ना। थोड़ा सा क्लाइंट को अच्छे से बोलना है, राइट। यस ईला, अगर मैं पार्टनरशिप करती हूँ बिजनेस में तो कैसी रहेगी? कार्ड है मैजिशियन।
मैम हम ये बोलेंगे कि मतलब बहुत अच्छी रहेगी उसके लिए, वो बहुत अच्छे से मतलब पावर उसके ही हैंड में रहेगी, उसके पार्टनर भी उसके ओपिनियन को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट करेगा, तो एंड ओवरऑल बिजनेस भी आपको बहुत फ्रूटफुल रहेगा, तो you should definitely go ahead with partnership business.
Yes, वो पार्टनरशिप आपके बिजनेस को नए लेवल पे ले जा सकती है ना। हो सकता है आपका पार्टनर थोड़ा सा डोमिनेटिंग हो, आपको अपने हिसाब से चलाए, लेकिन आप मान जाना क्योंकि उस पार्टनर में क्वालिटीज बहुत। क्लियर? यस रिया, <clears throat> मेरे हस्बैंड से मेरा रिलेशन कैसा
डोमिनेंस जो दिखा रहा है, एक डाउट है मैम, जैसे जो आपने कहा कि हो सकता है पार्टनर डोमिनेट करेगा, ये पार्टनर की एनर्जीज दिखा रहा है या मेरी एनर्जीज पार्टनरशिप बिजनेस में मैं डोमिनेट करूंगी, कैसे रहेगा?
क्या हुआ? हाँ, तुम नहीं करोगे ना, तुमने ये नहीं पूछा कि मैं कैसा रहूंगा पार्टनरशिप में, तुमने पूछा पार्टनरशिप मेरे लिए कैसी रहेगी, तो सवाल उस तरफ से,
Okay.
right? Yes Riya, मेरे husband से मेरा फ्यूचर कैसा रहेगा?
Yes ma'am. Ma'am the card is three of pentacles. That means कि uh, जो आपका आपके हस्बैंड के साथ आपका जो रिलेशनशिप है इनिशियली बहुत अच्छा था, बट हो सकता है कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स की वजह से या कोई भी प्रॉब्लम्स की वजह से आप एट प्रेजेंट उतना खुश नहीं हो uh, इस रिलेशनशिप में। बट अगर आप किसी को कंसल्ट करोगे, किसी बड़े को बीच में लाओगे, उनसे डिस्कस करोगे तो आपका रिलेशनशिप अच्छा रहेगा in future.
Perfect, very good. Yes, next है जी खुशबू। खुशबू, मेरे को लव मैरिज करनी है, मेरे फादर नहीं मान रहे हैं, मैं क्या करूं जो मेरे फादर मान जाएं? Card is the emperor.
Ma'am इसमें यही है कि आपके फादर नहीं मानेंगे, बाय हुक और बाय crook वो नहीं मानेंगे।
Yes, very good, कि तुम कुछ भी कर लो वो मानेंगे नहीं, राइट?
जी, वो नहीं मानेंगे।
The emperor. यस अरुणेश, अगर मैं लव मैरिज कर लेती हूँ तो मेरी शादी कैसी रहेगी? Eight of wands. Arunesh,
Yes ma'am, yes ma'am, sorry sorry, ये यहाँ पे म्यूटेड था।
कोई नहीं,
हाँ मैम, मैं
मैं लव मैरिज कर लेती हूँ तो मेरी मैरिज कैसी रहेगी?
मैम ये पॉजिटिव कार्ड नहीं है एट ऑफ वांड्स, तो मैं उसको यहाँ पे ये यहाँ पे एडवाइस करूंगा कि आपको थोड़ा सा और सब्र यहाँ पे चाहिए रखना और आपको दूसरा पार्टनर की ओर मतलब आपको ध्यान अपना देना चाहिए।
नहीं, ऐसे कैसे होगा? देखो मैं तो लव मैरिज कर रही हूँ, मैं तो नहीं बदलूंगी पार्टनर, मैं तो करूँ।
तो नहीं तो बेटर है कि आप थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लीजिए, सिचुएशन आपके लिए कुछ यहाँ पे क्लियर हो सकता है in the time being.
Because ये मैम पॉजिटिव कार्ड नहीं है, तो एज पर मी ये आपके लिए फ्रूटफुल नहीं होगा।
नहीं, कार्ड पॉजिटिव, ये कार्ड पॉजिटिव है, गलत है ये, ये कार्ड पॉजिटिव है, लेकिन after a lot of struggle है, है ना। तो हम ये बोलेंगे कि भाई आप शादी तो कर लो, लेकिन आपको शादी के बाद प्रॉब्लम्स बहुत आएंगी, आपको स्ट्रगल बहुत करना पड़ेगा, तो हिम्मत मत हारना, मेहनत करना, भागना मत रिस्पॉन्सिबिलिटी से, एक दूसरे के प्रति प्यार रखना, क्योंकि फाइनली आपको सक्सेस मिलेगी। ठीक है, देखो जो इंसान लव मैरिज कर रहा है ना, आप उससे ये नहीं कह सकते कि तुम मत करो ये शादी, लव मैरिज है, अरेंज नहीं है कि मैं ये पार्टनर छोड़ के दूसरा देख सकती हूँ, है ना। सो, और ये कार्ड में ये अच्छाई भी है कि ये आफ्टर ऑल तो सक्सेस दे रहा है ना।
तो मैम इसमें तो फिर कुछ जो ऑप्शन है मतलब वो फिर बचता ही नहीं ना, जब सामने वाले को जब करना ही है शादी तो हमारे पास ऑप्शन ही नहीं है।
हाँ हाँ, ऑप्शन नहीं है ना भाई, love marriage है ना।
But ma'am but ma'am but ma'am in the case of arrange marriage हमारा जो यहाँ पे ये आंसर रहता है है ना, तो तो उसको कह सकते हैं।
हाँ आप बोल सकते, हाँ अरेंज में बोल सकते हैं भाई दो रिश्ते हैं मेरे पास, एक में ये है, एक में कोई और अच्छा कार्ड है, तो मैं बोलूंगी दूसरा चुनो, है ना। पर यहाँ तो लव मैरिज करी है ना वो, भाई फादर के अगेंस्ट जा रही है तो तुम्हारी क्यों सुनेगी, right.
हम्म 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 But ma'am but ma'am in the case of yes no answers, ये जो यहाँ पे एट ऑफ वैंड्स हैं, are they yes और no?
It is a yes, it is a yes, positive card, yes yes.
I mean it's a yes. Okay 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 ठीक है।
Mukta, क्या मेरा बॉयफ्रेंड मुझसे हमेशा लॉयल रहेगा? Two of cups.
जी हाँ मैम, वो आपसे हमेशा अपना प्यार इमोशनल सब कुछ शेयर करेंगी, आप आपस में बहुत बनेगी आप दोनों की, बहुत अच्छे।
बिल्कुल गुड, आज पढ़ के आए हो, वेरी गुड। कल की डांट का असर पड़ गया है ना। चलो नेक्स्ट is, शुरू करते हैं। अब मुक्ता को ही देंगे क्योंकि पहले वाला कार्ड इनका बड़ा इजी था। My child, मेरा बच्चा पढ़ता नहीं है, डज not study, मैं उसको क्या करूं मैं जो वो पढ़ ले। Card is two of swords, ये वाला कार्ड है, ये वाला
मैं पढ़ता नहीं है, मैं क्या करूँ उसके लिए?
जो वो पढ़ ले।
कार्ड तो नेगेटिव है मैम, लेकिन सिचुएशन इतनी भी बुरी नहीं है। अगर हम अच्छे से समझ ले, सोच ले, थोड़ा सा अपने ध्यान रखें उस पर, तो हम उसे समझा सकते हैं। मुझे उसे समझाना है, ठीक से देखना है उसे कि हाँ तुम अपने अपना सोच थिंकिंग चेंज करना है मुझे।
ऑल राइट, ईला आप क्या बोलोगे?
मैम इसमें ये बोलूंगी कि थोड़ा सा मतलब आपके बेटे को काउंसलिंग की जरूरत है, उस पर भी मतलब वो ओवर रिएक्ट कर रहा है सिचुएशन को, तो आपको थोड़ा बिठा के उसको समझाने की जरूरत है। उसकी थॉट्स अभी बैलेंस नहीं है, उसको आगे फ्यूचर में सही गलत क्या है उस तरह से समझाइए, तो think you will see the results.
Yes, फिलहाल आपका बच्चा जो है किसी बात से परेशान है, उसका मन उदास है, हो सकता है कोई पीयर प्रेशर हो, हो सकता है उसको कोई स्कूल में इशू हो, तो उसके पीछे पड़ने की बजाय उसके साथ बैठो, उससे बात करो, उसकी काउंसलिंग करो, समझो कि वो क्यों परेशान है। जब उसकी परेशानी दूर हो जाएगी तो वो अपने आप पढ़ लेगा। सो, पढ़ो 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 मत करो, उसको एक एनवायरमेंट दो कि वो आपसे शेयर कर सके। Clear? Very good. Yes Riya, मैं शुरुआत से हाउसवाइफ रही हूँ, अगर मैं अब करियर शुरू करती हूँ अपना तो कैसा रहेगा? Card is this, wheel of fortune.
Yes ma'am, आप अपना अगर करियर स्टार्टअप करते हो तो आपके लिए वो बहुत अच्छा रहेगा। अभी बहुत राइट टाइम भी है, आप अच्छे से आप उसको करो, आप मेहनत करो, आपको रिजल्ट जरूर मिलेंगे। Luck is on your side.
Yes, good. Next Khushboo, मेरी हेल्थ फ्यूचर में कैसी रहेगी? Card is six of wands.
Ma'am health जो है आपकी फ्यूचर में अच्छी रहेगी। uh, थोड़ा सा मतलब राइट ट्रीटमेंट की जरूरत है and you will be fine. मतलब ओके रहेगी आपकी हेल्थ, ऐसा सच कोई इश्यूज नहीं है हेल्थ में, you will be victorious, ऐसा कुछ नहीं है। कोई अगर प्रॉब्लम भी चल रही थी तो you will be fine in future.
Yes, आप ठीक हो जाओगे, है ना? कोई ट्रीटमेंट ले रहे हो तो वो असर दिखाएगा। <coughs> अगर आपका कोई हेल्थ गोल है, वेट कम करना है, बॉडी बनानी है, तो वो भी हो जाएगा, राइट? हेल्थ आपकी परफेक्ट। यस अरुणेश, मेरी गर्लफ्रेंड मुझे छोड़ के क्यों चली गई? ये tarot में ना सबसे कॉमन सवाल है।
मैम इतना टफर क्वेश्चन आपने दिया है मैम। फर्स्ट वन ना, हर्मिट।
हाँ, hermit.
Okay ma'am, ये इसके लिए है because आप उसको बहुत ज्यादा एडवाइस देते रहते थे, आप उसको, आप उसके ऊपर मतलब आप हद से ज्यादा ओवर कॉन्फिडेंट थे और आप, और जो आपका इंटेलेक्ट है वो आप उस पर थोपना चाह रहे थे, that's why वो आपको छोड़ के चली गई।
Yes, you were very interfering. You wanted to control everything in the relationship. That is
Exactly, exactly. She actually uh, you know wanted a boyfriend, not a fatherly figure, so <laughs> something like that.
yes. You want to say fathers are dictators? <laughs>
Uh, to an extent, ma'am.
We can say that she उसको पसंद है ना, उसको space चाहिए थी, right? Harshita, I am not able to concentrate on anything. What should I do? The card is devil.
क्योंकि आपका सारा कंसंट्रेशन तो मटीरियलिस्टिक प्लेजर्स में है, आप उन्हीं में फंसे हुए हो। पहले उनसे बाहर निकलोगे तो ही आप कंसंट्रेट कर पाओगे।
और क्या कह सकते हो?
क्या क्वेश्चन था मैम?
मैं कॉन्सेंट्रेट नहीं कर पा रही कहीं पे भी, मैं क्या करूं? Devil.
Use your will power to come out of it.
And हम ये भी कह सकते हैं कि आप किसी सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर में भी हो सकते हो, कोई गलत रिश्ता हो सकता है या किसी एडिक्शन में हो सकते हो जो आपको कॉन्सेंट्रेट नहीं करने दे रहा है। उस चीज को हटा लो, अपनी will power ठीक करो, आप बिल्कुल ठीक हो जाओगे। क्लियर? यस। नेक्स्ट कौन है भाई? इधर खत्म हो गया तो हम वापस चलते हैं। मुक्ता कहाँ गए आप? क्या मैं अपनी गर्लफ्रेंड, मेरी गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है, आगे कैसा रहेगा, मैं उसे भूल पाऊंगा नहीं भूल पाऊंगा, कैसा मेरा रिलेशनशिप रहेगा? Three of wands.
माने फ्यूचर में क्या कैसा रिलेशन रहेगा अपनी गर्लफ्रेंड से,
हाँ, वो मुझे छोड़ के चली गई तो कैसा रहेगा, क्या मैं भूल जाऊंगा नहीं भूल जाऊंगा, क्या रहेगा? Three of wands.
आप भूल नहीं पाएंगे क्योंकि आपको अकेलापन सताएगी।
Yes, very good, नहीं भूल पाओगे। क्लियर? क्लियर हो गया। क्वेश्चन स्प्रेड इजी स्प्रेड है, सवाल पूछो जवाब मिलेगा। tarot में जनरली यही किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट स्प्रेड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्प्रेड होता है ऐसे लोगों के लिए जो आके ना हमको कहते हैं आप ही बता दो, है ना, मुझे तो कुछ नहीं, आप ही बता दो। सबसे पहला जवाब इनके लिए ये होना चाहिए कि भाई देखो हम नहीं आए आपके पास, है ना, आप आए हो हमारे पास, तो कोई तो दिक्कत होगी आपको, आप बताइए। हम अंतर्यामी नहीं है कि हम किसी के दिल में घुस के बताएंगे, है ना। सो बेटर होता है कि वो ही बताए। लेकिन कई बार हम फंस जाते हैं, एग्जीबिशन में बैठे हैं, कहीं पेमेंट ले ली, हमें करना पड़ता है ना। एक्चुअली में क्लाइंट तुमको क्यों कह रहा है आप ही बता दो, क्योंकि वो तुमको टेस्ट करना चाहता है कि तुम खुद से क्या बताओगे, फिर उसे लगेगा ना सही बता रहा है तो वो तुमसे शेयरिंग करेगा। और आपको मैंने बताया था tarot का पहला रूल है you should not test it, है ना। सो आप यहाँ पे पहला रूल तोड़ रहे हो, लेकिन कई बार किसी किसी सिचुएशन में हम ऐसा करते हैं। उसके लिए एक स्प्रेड बनाया गया है, कौन सा स्प्रेड है वो, उसको हम कहते हैं diamond spread. So fifth spread is diamond spread. इसमें हम क्या करते हैं, चार कार्ड्स निकालते हैं, ऐसे डायमंड की शेप में रख देते हैं, इसीलिए इसको डायमंड बोलते हैं। क्लाइंट की उम्र देख के चार एस्पेक्ट्स अपनी मर्जी से तय करते हैं। मान लो मेरे पास मुक्ता आई है, ठीक है, अपनी मर्जी से मैंने तय किया कि मैं पहला कार्ड इनकी हेल्थ देखूंगी, दूसरा इनकी मैरिड लाइफ देखूंगी, तीसरा इनके फाइनेंसेस देखूंगी, चौथा इनका करियर देखूंगी। आप इसके अलावा देखना चाहते हो कोई बच्चा है उसकी एजुकेशन भी देख सकते हो, आप गाइडेंस भी देख सकते हो, आप करंट ऑब्स्टिकल भी देख सकते हो कि क्लाइंट को क्या दिक्कत है, ये भी देख सकते हो, आपकी मर्जी है। चार कार्ड्स आपको क्लाइंट के निकालने हैं। अब कई बार स्टूडेंट्स कहते हैं मैम करियर और फाइनेंस तो सेम ही है, ये सेम नहीं होता। मान लो मैं वाइफ हूँ, मेरी कमाई बीस हजार रुपए ही है, तो मेरे फाइनेंसेस, लेकिन मेरे फाइनेंस में मेरे हस्बैंड के भी तो हो सकता है वो लाखों कमाते हैं। सो जरूरी नहीं है मेरा करियर जो है उतना ही मेरा फाइनेंस है, है ना। हाउस वाइफ है उसका तो कोई करियर नहीं है पर फाइनेंस तो है, राइट। सो करियर और फाइनेंस दो अलग चीजें, क्लियर। सो ये होता है डायमंड स्प्रेड कि आप अपनी मर्जी से चार एस्पेक्ट्स निकालेंगे और फिर जितना भी आपको दिख रहा है आप बता देंगे, तो इसमें आपको पता लग जाएगा कहाँ पे क्लाइंट को प्रॉब्लम है। जब आप वो पॉइंट आउट कर दोगे, एक सेकंड let me complete, जब आप वो पॉइंट आउट कर दोगे तो फिर वो क्लाइंट आपसे शेयर कर लेगा उसको जो भी शेयर करना है, then we can decide further what we want to do.
मैम
Okay, हाँ जी अरुणेश बोलो।
मैम जो इसमें आपने बताया है कि इसमें आप जो आ, चार जो है एस्पेक्ट वो आपको यहाँ पे है निकालने, तो आ, तो इन this case क्या ये चारों जो एस्पेक्ट है कि आपको पहले यहाँ पे अपने जहन में डाल के रखने हैं कि मतलब बिफोर हैंड बिफोर हैंड
हाँ हाँ हाँ, पहले पहले जहन, हाँ बिफोर एंड कार्ड हमेशा बाद में निकलता है, पहले हमें प्रे करना पड़ता है कि हम किस चीज के लिए कार्ड निकाल रहे हैं ना, ये क्लाइंट की हेल्थ है, ये क्लाइंट का करियर है, इस तरीके से, राइट। अभी करते हैं प्रैक्टिकली तो क्लियर हो।
तो मैम जो आपने सॉरी मैम मैम जो आपने इसके पहले बार कहा था थ्री कार्ड, तो मैम उसमें जो है क्या ये तीनों क्वेश्चन हमारे पास पहले से चाहिए होने ना, मतलब क्वेश्चन पहले चाहिए तभी तो आप यहाँ पे है ना कर सकते विड्रॉ।
हाँ बोलो।
Okay okay.
सबसे पहले हम क्या करते हैं, क्लाइंट को बोलते हैं बैठ जाओ आराम से, है ना। कोई फोन पे है तो हम उसको कहते हैं दो मिनट शांत होके जो आप पूछना चाहते हो उसके बारे में सोचिए, है ना। फिर वो शांत हो जाता है ना उससे। फिर हम उसको कहते हैं बताइए आपको क्या परेशानी है, फिर वो अपनी पूरी स्टोरी बताता है, ऐसे हुआ ऐसे हुआ ऐसे हुआ ऐसे। एक्चुअली कई बार तो आप ये देखोगे क्लाइंट को कुछ पूछना भी नहीं होता, वो सिर्फ शेयरिंग चाहता है, वो सिर्फ चाहता है कि कोई मेरी सुने, है ना। उसको आंसर अपने आप ही पता है, आपको सिर्फ वही बोलना है, राइट। सो पहले क्लाइंट की सुनो सारी। कई लोग ना बहुत रूड भी हो जाते हैं, कई रीडर्स जो होते हैं ना बहुत रूड हो जाते हैं, जल्दी बताइए क्या पूछना है आपको, बोलिए अपना सवाल बोलिए। नहीं, ये आपका काम नहीं है, आप एक हीलर हो, एक काउंसलर हो। आप सबसे पहले अच्छे से क्लाइंट को अपनी बात बोलने दो, उसकी पूरी स्टोरी सुनो, फिर आप डिसाइड करो कि आप उसके लिए कौन सा स्प्रेड करना चाहते हो, ठीक है। अभी तो आपने दो तीन सीखे, आगे और सीख जाओगे, तो डिसाइड करो कौन सा स्प्रेड करना है। फिर आप उससे बोलो आप मुझे इतने कार्ड्स निकाल के दे दीजिए, अगर वो निकाल रहा है वो निकालेगा, नहीं तो आप भी निकाल सकते हो। फिर आप उसको बता दीजिए पूरी चीज, सुन के उसके मन में हो सकता है और कोई सवाल उठ जाए, सुन के तुम्हारे आंसर्स में से या गाइडेंस मांग ले तो आप और कार्ड निकाल के दे दीजिए, ठीक है। This is the flow of a reading, right. चलो हाँ पूछो कुछ पूछो।
मैम हम क्वेश्चन स्प्रेड किस केस में करेंगे, मतलब किस
क्वेश्चन स्प्रेड तो हर केस में ही करते हैं ना, क्वेश्चन तो क्लाइंट पूछता ही पूछता है।
तो मतलब हर केस में मतलब we have to take like मतलब क्लाइंट को बोलेंगे कि आप थ्री क्वेश्चंस आप पहले सोच लो एंड then uh, हम लोग सिक्स कार्ड्स निकालेंगे, past, present, future and one for each question.
Yes yes, हो सकता है कि आपकी पर्टिकुलर सिचुएशन के लिए मैं स्प्रेड क्वेश्चन स्प्रेड ना करूं, लवर्स करूं, सेल्टिक करूं, हॉरोस्कोप अभी आगे आप पढ़ोगे, वो आपको सिचुएशन सुन के पता लगेगा आपको क्या करना है, है ना? ठीक है, चलो अब डायमंड स्प्रेड करेंगे। सब अपने अपने चार चार कार्ड्स निकालो, पहले चार एस्पेक्ट्स मन में सोचो, फिर चार कार्ड्स निकालो, उनको खोलो, इंटरप्रेट करो अपने मन में पहले, फिर सुनाना बिना अटके, एज if आप रियल क्लाइंट से बात कर रहे हो। ये मत सोचना टीचर को, मुझे ये नहीं बताना देखो मैम ये डेथ कार्ड है, ये ऐसे दिखा रहा है, ये नो, मैं क्लाइंट हूँ, जो क्लाइंट से बोलोगे वो बोलोगे आप।
मैम मैं बोलूँ?
हाँ बोलो।
मैम मैंने फर्स्ट कार्ड निकाला हेल्थ के लिए, तो ma'am shall I need to tell कि नाइट मतलब कौन सा कार्ड आया है? मैम
नहीं, अब इसमें हम एक गेम भी खेलेंगे, एक मिनट, इसमें ना एक गेम भी होता है। खुशबू ये नहीं बताएगी कौन सा कार्ड आया है, वो मेरे को इंटरप्रिटेशन दे रही है और आप गेस करोगे कि वो कार्ड कौन सा है, ठीक है? यस, हेल्थ बताएं मेरी।
मैम हेल्थ जो है बिल्कुल ही, मतलब हेल्थ आपकी अच्छी रहेगी, हेल्थ में एज सच कोई इश्यूज नहीं है। You are very much mature enough कि आप आपको पता है आपको क्या करना है, अप, अपने आप को एक हेल्दी लाइफस्टाइल आपको चाहिए और आपको पता है आपको अपनी हेल्थ के लिए, आपको हेल्दी रहने के लिए क्या करना है। सो हेल्थ में एज सच कोई इश्यूज नहीं है। और second card ma'am is for marriage, तो उस ओके
नहीं, एक मिनट ना, एक मिनट एक मिनट, हेल्थ हो है ना? हाँ जी, गेस करो ये कौन सा कार्ड है।
Knight of Wands.
जी, और कोई गेस करना चाहता है? ये नाइट ऑफ वॉन्ड्स कह रही है, मुझे नहीं लगता नाइट ऑफ वॉन्ड्स है। हाँ, अनम्यूट करो भाई।
Ace of Wands.
नहीं, एस भी नहीं है मेरे हिसाब से, नाइट ऑफ कप्स होना चाहिए।
मैम बिल्कुल सही है, नाइट ऑफ कप्स ही है।
क्यों नहीं है नाइट ऑफ वॉन्ड्स? ईला आपने क्या गलती करी? नाइट ऑफ वॉन्ड्स में वो चलता चलता रुक गया, तो इन्होंने तो ये बोला ना आप बहुत मेच्योर्ड हो और आप कर रहे हो जो हेल्थ के लिए करना है, so that is knight of cups, ठीक है। This will help you know the cards even better. ये गेम अपने साथ भी खेलो, आपस में खेला करो, राइट? हाँ जी खुशबू, नेक्स्ट बोले।
Ma'am next is for marriage. मतलब आप बहुत ज्यादा कंट्रोलिंग हो, आपको मतलब थोड़ा सा शेयर करना चाहिए। आपके पास सब कुछ है, मतलब सब कुछ अच्छा रिलेशनशिप चल रहा है, but you are too much controlling. तो आपको ज्यादा कंट्रोलिंग नहीं नहीं करना। If you want your relationship to be successful, आपको बहुत ज्यादा अपने आप को नहीं रखना, डोमिनेटिंग नहीं होना चाहिए और ज्यादा कंट्रोलिंग नहीं होना चाहिए।
Okay, कौन सा कार्ड है?
The Hierophant,
No,
The Emperor,
Hermit,
Emperor.
it can be the Emperor मुझे जहां तक लगता है, और Queen of Swords.
Ma'am four of pentacles.
Four of Pentacles में तो फिर वो कंट्रोल्ड कहाँ है, वो तो ऑब्सेस्ड है कि आपका जो रिलेशनशिप है आप दूसरे बंदे से ऑब्सेस्ड हो गए हो, आप रिस्ट्रिक्शन बन गए हो उस बंदे की, है ना, तो उसको सांस लेने, है ना, ठीक है।
Okay. Okay. जी।
Yes, next,
Ma'am for career, you have invested too much, but आपको उस हिसाब से रिजल्ट्स नहीं मिले हैं जो आपने इन्वेस्ट किया था, बट आपको थोड़ा पेशेंस रखना है। आप you will be successful, but थोड़ा पेशेंस रखिए। मतलब आपको डिजायर्ड रिजल्ट्स नहीं मिले हैं उस हिसाब से, but you need to be patient और आपको सक्सेस मिलेगी आगे चलकर।
Seven of Pentacles,
it is seven of Pentacles, है ना। Yes, fourth aspect,
Yes ma'am. Ma'am guidance था, तो आपको अगर कोई इश्यूज आ रहे हैं, मैम एक बात बताइए, एक कंफ्यूजन है, मतलब जैसे हम गाइडेंस दे रहे हैं, कोई कार्ड आया है तो हम किस एस्पेक्ट में देंगे गाइडेंस, लाइक रिलेशनशिप, करियर, किस चीज को लेके देंगे, या फिर ओवरऑल इश्यूज कोई लाइफ में आ रहे हैं तो?
जिस इस एस्पेक्ट में आपको प्रॉब्लम दिखेगी। अब आपने देखो हेल्थ बताया, करियर बताया, आप प्रॉब्लम कहाँ आई? हेल्थ तो ठीक थी, करियर में प्रॉब्लम है ना कि वो बेचारा उदास खड़ा हुआ है, उसको समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूं,
जी।
है ना।
ओके, तो जिसमें प्रॉब्लम दिखेगी उसके लिए गाइडेंस देनी है। uh, तो मैम you need to, मतलब आपको किसी एक्सपर्ट की एडवाइस लेनी चाहिए और एक टीम वर्क करना चाहिए, सो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी। किसी एक्सपर्ट की एडवाइस ले, किसी को इन्वॉल्व कीजिए बीच में।
यस, कौन सा कार्ड है?
three of pentacles.
Three of Pentacles, right, very good.
ji ma'am, right.
Okay जी, चलिए नेक्स्ट कौन बोलेगा?
I say
हाँ बोलो।
मैम मेरा भी एस्पेक्ट यही है, health, relationship, career and guidance. So health के लिए टू स्टार्ट विद मैं बोल रही हूँ कि आपकी हेल्थ बहुत अच्छी है, बट आपको मतलब केयरलेस नहीं होना है, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहना है, and then you are on the right path.
Okay, कौन सा कार्ड है?
the Lovers,
The Lovers. Yes, next.
Then next is career के लिए कि सॉरी रिलेशनशिप के लिए। रिलेशनशिप के लिए uh, मैं ये बोलना चाहूंगी कि आपके पार्टनर बहुत शेयरिंग, बहुत लविंग है एंड uh, बिल्कुल uh, आपको बहुत पैम्पर करेंगे एंड आपका रिलेशनशिप बहुत प्रोडक्टिव uh, रहेगा आगे चल के। तो it's a very good relation, आप ऑल गुड अच्छे रिलेशनशिप में है अभी।
देखो एक चीज याद रखो, डायमंड स्प्रेड जो होता है ना वो चारों कार्ड्स प्रेजेंट के होते हैं, फ्यूचर नहीं होता उसमें कोई भी, क्योंकि हम आपको मैंने बताया इसका बेसिक पर्पस क्या है, क्लाइंट हमें टेस्ट कर रहा है, है ना। फ्यूचर तो हम बताएंगे तो वो कैसे टैली करेगा, तो ये प्रेजेंट के कार्ड्स होते हैं सारे, है ना। सो, उस हिसाब से बोलो अब इस कार्ड को कि प्रेजेंटली उसके रिश्ते कैसे हैं।
प्रेजेंटली आपका रिलेशनशिप बहुत हेल्दी है अपने पार्टनर के साथ, आपके पार्टनर बहुत केयर करते हैं आपकी एंड एक बहुत पैम्पर कर रहे हैं आपको, एंड आपका रिलेशन बहुत आपको मतलब फल रहा है काइंड ऑफ कि you are growing in your relation. या
What what card is it? Guesses?
Two of cups,
Queen of Cups.
two of cups.
Best
नहीं ma'am, the empress.
हाँ मैं वही बोलने वाली थी, this is the Empress. But है ना, इंटरप्रिटेशन आपकी जो थी ना उससे गेस करना आसान नहीं था भाई, मेरे को तो थोड़ा एक्सपीरियंस है तो मैंने गेस कर लिया, बट हाँ बाकी लोगों के लिए डिफिकल्ट। Yes next.
तो मैम इसकी मतलब क्या कैसे इंटरप्रेट कर सकते हैं एक बार थोड़ा आप?
नहीं ठीक है, बोला आपने ठीक, बोलने में कमी नहीं है, बट ऐसे और भी कार्ड्स है ना, तो फिर नए लोग तो कंफ्यूज हो जाएंगे ये वाला है कि ये वाला।
हाँ हाँ, Okay
Yes,
okay. And career के लिए, करियर में आपका देख पा रही हूँ कि आप uh, मतलब uh, ठीक नहीं चल रहा है अभी, आप कहीं फंसे हुए हैं एंड uh, आपको एक uh, सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए आपको एक साइकाइट्रिस्ट के पास जाने की जरूरत है। आप अपने ही नेगेटिव थॉट्स में फंस चुके हो, तो उसके लिए I advise कि आप किसी की गाइडेंस लें और मतलब तभी आप बाहर निकल सकते हैं, नहीं तो things will be not good for you.
which card is it?
Source के कोई कार्ड होगा, सोर्स
कौन सा कार्ड होगा? कोई card?
शायद नाइन या eight।
It is eight of swords, क्योंकि इन्होंने बोला ना आप अपनी नेगेटिव थिंकिंग में फंस चुके हो और अब आपको एक बाहर के इंसान की जरूरत है, वो एट ऑफ स्वॉर्ड्स है कि उसकी आंखें भी बंद है, हाथ भी बंद है। यस, हो गए चारों एस्पेक्ट्स।
नहीं, गाइडेंस है।
ये चौथा बचा, हाँ
गाइडेंस में है कि मतलब आप अपने मतलब you are on the right path, but आपको अपने इंट्यूशंस की सुननी है, अपनी थॉट्स को बैलेंस करो and you will definitely see results.
High priestess.
नहीं,
इंट्यूशन की है वो, अच्छा चैरियट, ओके ठीक है, राइट।
चैरियट।
यस नेक्स्ट, मुक्ता आपका हो गया तो बोलो।
है मैम, हेल्थ के लिए आपके हेल्थ अभी फिलहाल बहुत अच्छा है, हेल्थ में आपके कोई इशू नहीं है, सब ठीक है हेल्थ में, कोई दिक्कत।
अब इससे तो कोई गैस नहीं कर सकता ये कार्ड कौन सा है जो आपने बोला है, ठीक है। हेल्थ में सब अच्छा है, अभी आपकी हेल्थ में कोई इशू नहीं। अब ऐसे तो बहुत सारे कार्ड हैं हमारे पास, तो तुम ही बता दो कौन सा है।
Ace of wands.
Ace of
Wands
नहीं, अब एस ऑफ वॉन्ड्स में तो न्यू बिगिनिंग है भाई। आप ये बोलोगे हेल्थ आपकी अभी बहुत अच्छी है और आपके पास नई कोई ना कोई प्लानिंग भी अपनी हेल्थ के लिए, या तो आपने जिम करना शुरू किया है या आपको अगर कोई बीमारी थी तो आपको राइट ट्रीटमेंट मिला है, वो भी तो पॉइंट आउट करना पड़ेगा ना, तभी तो क्लाइंट बोलेगा।
उसमें। और करियर में मैम, माने इस समय आपके करियर ठीक करियर में ठीक नहीं चल रहा है, आपके खिलाफ सब लोग साजिश कर रहे हैं, आपके खिलाफ सब आपके अगेंस्ट खड़े हैं सब लोग करियर में, तो आपको संभाल के रहना चाहिए उसमें। आपको
ओके, कौन सा कार्ड है?
ये five of one
Five of wands, five
आपको नहीं पता भाई, दूसरों से पूछ रहे हैं। हाँ, five of wands,
five of wands, या
Five of one,
ठीक है,
और रिलेशन में आपको अभी थोड़ा जिम्मेदारी उठाने की जरूरत है। आप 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 पैसों को लेकर सोच नहीं रही हो, आप माने खर्चा कर किए जा रहे हो अपने मन मर्जी से। आपको जरूरत है, आप उससे थोड़ा संभालो। आप ये सोचो कि हाँ आगे मेरे रिलेशन में मैं क्या करूँ को ठीक हो जाए। आप आप थोड़ा केयरलेस मत हो अपनी रिलेशन में।
रिलेशनशिप में,
जी आप आप
ओके,
फूल।
नहीं
पेज का कार्ड है ये, पेज, पेज है ना,
जी, page of pentacles.
Right. Next बोलो।
और गाइडेंस में आपके लिए ये है कि आप जो भी कर रहे हैं आप बहुत अच्छा कर रहे हैं। आप आप आपको बहुत सक्सेस तो मिली हुई है, लेकिन आपके गाइडेंस ये जो आपको अपॉर्चुनिटी मिली हुई है वो तो आप आगे बढ़ा रहे हो, और और जो मिल रहा है आप एक के साथ एक आपको ऑफर भी नहीं आ रही है, आप उसको एक्सेप्ट कर लीजिए और अपने आगे बढ़िए, आप बहुत अच्छा रहेगी आपके लिए।
two of one,
Two of wands, yes, but interpretation थोड़ी, हाँ टू ऑफ वॉन्ड्स है, पर इंटरप्रिटेशन थोड़ी वीक है मैं बोलूंगी ममता, मुक्ता, थोड़ा सा और बेटर आपको बोलना पड़ेगा, है ना।
two of one.
आप आपको समझ आ रहा है पर आप एक्सप्रेस उतना अच्छा नहीं कर पा रहे,
मैम मुझे बोलने में दिक्कत होती है ना।
हाँ, तो थोड़ा सा और प्रैक्टिस करो, राइट।
मैम जैसे पेज के इंटरप्रिटेशन में इन्होंने रिलेशनशिप में मतलब वो खर्चे की बात करी, वैसे करेंगे हम खर्चे की बात रिलेशनशिप में?
वो कार्ड समझाने के लिए बोल रही थी हमको, है ना, नहीं तो हम सोचते वो पेज ऑफ कप्स है।
हाँ अच्छा।
Yes, next Harshita.
हम career, finance, health and relation. Career में uh, आपका करियर बहुत अच्छा रहेगा, अथॉरिटी में आपको पावर मिलेगी टू डिसाइड, एंड फ्लेक्सिबिलिटी भी होगी आपके काम में, एडजस्ट करके चलोगे आप अपनी टीम के साथ, तो आपका करियर अच्छा रहेगा। You will have power and authority.
नहीं तो फिर आप तो गाइडेंस दे रहे हो ना, गाइडेंस कैसे चाहिए हमें? तो प्रेजेंट सुनना है, प्रेजेंट में क्या चल रहा है
प्रेजेंट में प्रेजेंट में फिर ये प्रेजेंट हो जाएगा।
बताओ, फिर क्या हो जाएगा।
पावर है, एडजस्ट करके चलते हो आप, फ्लेक्सिबिलिटी है आपके काम में, सब सुनते हैं आपकी।
ओके, कौन सा कार्ड है भाई, गेस करो।
King of swords.
Ma'am ये तो बहुत मुश्किल है
इंटरप्रिटेशन एक्चुअली वो नहीं है कि समझ पाए, है ना। कौन सा कार्ड है हर्षिता?
मैम,
हाई प्रेस्टेज कोई
थोड़ा सा और है।
Ma'am king of swords हो सकता है ना,
मेरा।
हाँ,
थोड़ा एडजस्ट करके चल रहे हैं इसलिए।
किंग ऑफ वॉन्ड्स भी हो सकता है, स्वॉर्ड।
किंग ऑफ वांड्स हो सकता है, यस।
वही है मैम, वही है ma'am, king of wands.
हाँ जी हर्षिता, हाँ है ना, किंग ऑफ वॉन्ड्स है, ठीक है। सो uh, ये था करियर, ठीक है, आगे बताएं।
Yes ma'am. फाइनेंस
फाइनेंस, ठीक है,
बैलेंस्ड है आपकी फाइनेंस, जितना जा रहा है उतना आ भी रहा है, इक्वल गिव एंड टेक हो रहा है आपका, ज्यादा एक्सपेंसेस या ज्यादा losses I can't see, it's equal balanced है आपका फाइनेंस।
गुड, हाँ जी,
Two of cups.
Two of cups, है ना, है ना, तो अच्छा बैलेंस बना हुआ है। Okay next,
Next is health. Health आपकी बहुत अच्छी है, सारे
आपकी आवाज नहीं आ रही।
हेल्थ आपकी बहुत uh, अच्छी है, कोई मुझे नजर नहीं आ रही, सारे uh, सारे सुख आपको मिल गए हैं, and I think now you want to share those
Whatever you wanted, you have achieved in your health, right?
things.
You have a perfect mind, perfect body, which is the,
Perfect mind, perfect, no problem.
which is the
And now you are in that you want to share and care.
the world,
Yes ma'am.
right? Yes, next.
Ma'am may I?
अभी उनका एक कार्ड बचा है ना।
अच्छा,
Relations ma'am, आपके रिलेशंस बहुत अच्छे हैं अपनी फैमिली के साथ, बहुत लविंग है। You are satisfied, you are you are very
उठ गई ये, अरे अरे उठ गई, ए फारू आरू।
एक मिनट, हाँ जी, हाँ सॉरी बोलो।
you are satisfied in your relation, you are very happy. आपको बहुत फुलफिलमेंट वाली फीलिंग है अपने रिलेशन से। आपको अपनी फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करना बहुत अच्छा लगता है प्रेजेंटली। मे बी आप वेकेशन के लिए, I could, आप वेकेशन के लिए भी जा सकते हैं फैमिली के साथ कहीं पे।
आपके?
तो you are in a happy feeling your family.
Okay, अब it can be, बताओ भाई क्या क्या हो सकता है। टेन ऑफ कप्स भी हो सकता है, नाइन ऑफ कप्स भी हो सकता है। कौन सा?
Ma'am but travel है ना, तो
Travel, maybe you guess what card it can be. Yes Harshita, which card is it?
Ten of cups.
Ten of cups मुझे लग रहा था, है ना? ठीक है, टेन ऑफ कप्स में ना आप ये भी कह सकते हो कि हो सकता है आपके घर में कोई सेलिब्रेशन हो रही हो, है ना, कोई फंक्शन हो, किसी की शादी हो, राइट, हो सकते हो।
Yes ma'am.
ओके रिया बताइए।
मैम मेरे जो एस्पेक्ट्स हैं वो है health, marriage, finances and career. <clears throat> First is health. तो हेल्थ में I can see at present there is a lot of stress and struggle. कहीं ना कहीं आप किसी बीमारी से आप लड़ रहे हो और बहुत ज़्यादा आप परेशान भी हो। Yes ma'am.
Okay okay yes, what all cards can be?
Eight of swords,
Eight of swords तो नहीं होगा ये। यस, और कोई गेस करना चाहता है?
Ma'am, four of swords.
Four of swords भी हो सकता है, फाइव ऑफ पेंटिकल्स भी हो सकता है, और कौन सा है? हाँ जी रिया, कौन सा है?
Ma'am it is five of wands because मैंने बोला ना हेल्थ से लड़ रहे हो, तो I thought कि वो।
Okay yes, five of wands भी हो सकता था। Yes, it is also negative for health की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स है, स्ट्रेस है, एंजाइटी है, है ना, हर तरफ से घिरे हुए हो, right. Yes next.
Ma'am next card is for marriage. तो इन टर्म्स ऑफ मैरिज बहुत अच्छा आपका सक्सेसफुल आपकी मैरिज है। आपकी मैरिज में it is a time of celebration, stability is there and you are living a very happy married life.
Okay, कौन सा कार्ड हो सकता है?
ten of cup,
Three of
Ten of cups, yes.
Ten of cups.
Riya, is it ten of cups?
No ma'am.
Then हाँ,
three of three of cups.
Three of cups,
<laughs> No ma'am, it is four of wands.
then Four of wands, okay. तो फोर ऑफ वॉन्ड्स को ना आपको थोड़ा सा ये भी बताना पड़ेगा ना कि पहले जो रिस्ट्रिक्शंस थे वो सारे आपके हट चुके हैं ना, जो भी प्रॉब्लम्स आप फेस कर रहे थे आपने ओवरकम कर ली, वो एक विक्ट्री का कार्ड है, है ना। सो थोड़ा सा उसका एक्सप्लेनेशन वो भी देना पड़ेगा।
Yes ma'am.
Okay, next.
Uh, ma'am next is finances. Uh, ma'am finances में कि uh, you are not able to manage your finances properly. I think that uh, at present आपके ऊपर बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जिनको आप अच्छे से मैनेज नहीं कर पा रहे हो। आप अपने गोल को अचीव करने के लिए, अपने फाइनेंसेस को मैनेज करने के लिए आप बहुत ज्यादा काम भी कर रहे हो, but you are not getting any result और आप बहुत फ्रस्ट्रेटेड फील कर रहे हो।
Okay, just give me one minute. Yes, कौन सा कार्ड है भाई?
Hanged man.
No,
जी yes,
Seven of confusion का कार्ड है।
बोलो। Seven of
No ma'am, but उसमें कंफ्यूजन का कार्ड है वो तो seven of pentacles.
the person has lot of responsibilities on him and he's not able to manage that.
ten of wands it is.
Yes ma'am.
Yes, हाँ जी,
Uh, ma'am next is for career. So uh, it is a good time for your career. It may be a beginning of a new chapter in your career. Uh, it will be good for you and uh, there will be new beginnings which will be very fruitful and you should work in the right direction.
Career में। सो, ये एस कार्ड है
Yes ma'am.
हाँ, अब वो एस है तो कोई सा भी हो सकता है, करियर एस्पेक्ट में लगाएंगे तो न्यू बिगिनिंग बताएगा, राइट? ठीक है जी। सो, हाँ ठीक है, इंटरप्रिटेशन थोड़ा क्या होता है ना कि जैसे जो पॉजिटिव कार्ड होता है तो हम उसमें ये नहीं बोलते सिर्फ कि सब कुछ अच्छा है या अच्छा, हमें तब भी पॉइंट आउट चीजें करनी पड़ेगी, राइट? यस, uh, कौन है next? Arunesh, your left.
Yes ma'am. Ma'am मेरा जो कार्ड है उसमें it's like fulfilment and enjoyment. Ma'am मैं यहाँ पे स्टार्ट करूंगा, मेरा जो रहेगा यहाँ पे sequence that will be health, married life, finance, career. तो मैम यहाँ पे जो हेल्थ है उसमें मुझे यहाँ पे ये कार्ड आया है, उसमें यहाँ पे पार्टी है, सेलिब्रेशन है, फुलफिलमेंट ऑफ गोल्स है। तो I think uh, यदि मतलब गेसिंग uh, के लिए this is enough. <laughs>
The world.
No.
Ten
Four, four of wands,
Uh, Mukta ji, आप मुक्ता जी आपने कुछ कहा?
Ten. Mukta क्या?
Ten of cup.
हाँ,
यस यस
यस, फुलफिलमेंट बोल रहे हैं ना, तो ये याद कर लो, दस नंबर है, है ना? Yes, next.
मैं मैम उसके बाद मैरिड लाइफ रिलेशनशिप, तो उसमें जो है कार्ड मैम मैम वो यहाँ पे ये कह रहा है स्ट्रेंथ एंड करेज का ही बेसिकली उसके लिए जो रिश्ते हैं वो उसके हैं ताकत, स्ट्रेंथ है, और वो अपने मतलब रिश्तों को बहुत अच्छे से रखता है संवार के। And this person, I mean ये जो कार्ड है ये हैप्पी का, that person is happy, sufficient.
Okay, which card is it? Okay,
Nine of
nine of cups,
nine of cups. Yes, next.
Ma'am उसके बाद जो है that is for finance. Finance थोड़ा सा बिगड़ा हुआ है जो है मेरे क्लाइंट उनका, तो फाइनेंस के केस में यहाँ पे मैं ये कहना चाहूँगा कि उसके लिए जो है मैम ये आपने अभी जस्ट कहा भी था कि सेल्फ डिस्ट्रक्टिव बिहेवियर, एडिक्शन, और इसको अपना जो will power है उसको आ, बढ़ाना होगा, और जो इसके यहाँ पे बिहेवियर्स हैं which are too much of addictive, उसको अपना चेंज करना पड़ेगा। तो विद that finance इसका अच्छा नहीं है।
Yes,
Card yes
Devil,
Devil.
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 yes yes yes
एक चीज और आपको समझनी है कि डेविल कार्ड जो है ना वो फाइनेंसेस के लिए बुरा नहीं है, क्योंकि वो पेंटिकल है उसमें, लेकिन जो आपके पास पैसा है ना वो जरिया गलत है। तो ऐसा हो सकता है कि क्लाइंट फिर आपको बोल दे कि नहीं पैसा तो मेरे पास बहुत है। ये यहाँ पे बता रहा है कि पैसा आप गलत जरिए से कमा रहे हो, रॉन्ग मोटिव से कमा रहे हो, गलत रास्ते से कमा रहे हो, right? Yes,
okay okay
next.
okay ma'am. Ma'am उसके बाद जो है वो है करियर। करियर में मैम यहाँ पे जो है it's like resources वगैरह बहुत हैं, uh, जो है आई I mean mean, uh, इसका जो करियर है that is well settled है, hmm, उसके पास ऑप्शंस हैं, और उसके आई uh, मीन उसके पास मैम uh, अब बहुत ज़्यादा कहूँगा तो फिर <laughs> वो है <laughs> उसके पास
आप उसका मत करो, कार्ड गेसिंग गेम नहीं है ये, पहले इंटरप्रिटेशन गेम है, आप बोलो जो बोलो।
exactly ma'am, exactly ma'am, career उसका बहुत अच्छा है एंड उसको जो अचीव करना था वो अचीव कर भी रहा है, और उसके पास ऑप्शंस ही बहुत हैं कि वो फ्यूचर में उसको अचीव कर पाएगा, because he have माइंड मतलब uh, बहुत से उसके पास रिसोर्सेज हैं। So based on this,
All right, yes, which card is it?
Magician.
The magician.
no no
Magician, it is not the magician. Okay, मुझे तो वही लगा था। हाँ,
Of wands या two of wands.
Two of wands.
एक एक चीज और, हाँ एग्जैक्टली, एक्सपेंशन एक्सपेंशन इनका यहाँ पे पर्सपेक्टिव में
two of wands you want to say.
Exactly exactly.
All right, okay, ठीक है, हाँ उसके लिए भी इंटरप्रिटेशन ठीक है, राइट, ठीक है जी। तो <clears throat> this is diamond spread, ठीक है। सो अब आ, आपने इस वीक तीन कल हमने स्प्रेड्स पढ़ लिए थे, दो आज हमने स्प्रेड्स पढ़ लिए हैं। ये तीन थ्री कार्ड स्प्रेड्स यहाँ तक होते हैं, वन टू थ्री कार्ड ये वाले हैं, सिक्स कार्ड भी बन जाता है फोर्थ और फिफ्थ मिला के। अब इससे बड़े होंगे, और डायमंड भी तो पढ़ लिया, ये सिक्स स्प्रेड्स पढ़ लिए है ना। So one two three four card spreads ये हैं, अब इससे बड़े होंगे। तो अब आपको पूरा हफ्ता क्या करना है, इसकी प्रैक्टिस करनी है।